नमस्ते बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे अभ्यास चार सी और ये कक्षा सात की गणित की इकाई चार रचनाओं से ली गई है। तो बच्चों देर किस बात की, चलते हैं क्लास में और देखते हैं क्या है आज का प्रश्न नंबर एक। तो बच्चों हमारा यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है कि अपनी अभ्यास पुस्तिका पर दो समांतर रेखाएं ए बी और सी डी खींचिए। दो हमें पहले बनानी है समांतर रेखाएं। फिर कह रहा है बिंदु ए और सी पर क्रमशः तीस अंश और साठ अंश के कोण बनाती हुई रेखाखंड ए एम और रेखाखंड सी एम बनाइए, कोण ए एम सी का माप ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम खींचेंगे दो समांतर रेखाएं। तो एक रेखाखंड पहले हम खींच लेते हैं, ये हो गया ए बी, ए और बी। इसी के समांतर हमें खींचना है तो हम थोड़ा सा ऊपर खींच लेंगे, और जब हमें बिंदु दिया नहीं गया है तो कोई भी एक चाप हम ले लेंगे, वही चाप हम इधर से लगा देंगे ऊपर और वही चाप इधर से भी लगा देंगे। ठीक है, इन दोनों को हम मिला देंगे। ठीक है, तो ये हमारा जो है ए बी था और ये हो गया हमारा सी डी। रेखाखंड ये है सी डी, ये है रेखाखंड ए बी। ध्यान देने वाली बात यह है ना तो हमें यहाँ पे रेखाखंड की लंबाई दी है, कुछ भी ले सकते हो, यहाँ भी कुछ भी ले सकते हो, कहीं यहाँ तक छोड़ सकते हो, यहाँ तक छोड़ सकते हो, ठीक है, कोई अंतर नहीं आएगा। अब कह रहा है कि बिंदु ए व सी से क्रमशः तीस अंश और साठ अंश के कोण बनाने हैं। ए से बनाना है तीस अंश का, सी से बनाना है साठ अंश का। ए और सी पर क्रमशः, तो पहले तीस अंश तो पहले ए पे, सी बाद में है तो सी साठ अंश। ठीक है, तो सबसे पहले हम साठ अंश का कोण बनाते हैं क्योंकि ये बहुत आसान है। तो यहाँ पे हम प्रकार की रखेंगे नोक और ये चाप लगा दिया और ये चाप एक यहाँ से लगा दिया। ये जहाँ पे काट रहा है यही हमारा कोण बनाएगा साठ अंश का। इसको हम सी से मिला देंगे। ठीक है, अब यहाँ से खींचना है तीस अंश का। तो तीस अंश का खींचने के लिए पहले हम साठ अंश का बनाएंगे। यहाँ से मिलाया, यहाँ मिलाया, ये बन गया साठ अंश का। अब हम इसका कर देंगे आधा, तो एक इधर एक इधर। ठीक है, तो ये हमारा हो गया तीस अंश का। यहाँ से हम इसको मिला देंगे। ये प्रतिच्छेद नहीं की इस रेखा ने, तो इसको और आगे बढ़ा देंगे। जहाँ पे ये दोनों रेखाएं काट रही हैं इसको हम बिंदु देंगे एम, ठीक है। तो ये हमारा देखो सी एम हो गया साठ अंश का कोण बनाती हुई, और ए एम रेखाखंड हो गया तीस अंश का कोण बनाते हुए, ठीक है। अब देखो आगे प्रश्न क्या कह रहा है, कोण ए एम सी का माप ज्ञात कीजिए। तो ए एम सी यानी हमसे ये कोण पूछ रहा है कि ये कितना है, ठीक है। तो माप ज्ञात करना है सीधा सा, तो हम लोग चांदा उठाएंगे, नाप लेंगे। मेरे हिसाब से ये नब्बे अंश के आसपास होना चाहिए। तो ये देखो कितना है, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे। तो नीचे हम लिख देंगे कोण ए एम सी बराबर नब्बे अंश, और यही हमारा आंसर आ गया। तो बच्चों इस प्रकार से देखा आपने कि हमारा प्रश्न नंबर एक कंप्लीट हो गया। I hope कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर दो पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर दूसरा प्रश्न दिया गया है कि पटरी और प्रकार की सहायता से एक वर्ग की रचना कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा पाँच सेमी की है। वर्ग बनाना है और जिसकी भुजा कितनी है, पाँच सेमी की। तो वर्ग अगर है इसका मतलब कोण कितने अंश का होगा, नब्बे अंश का। सभी कोण नब्बे अंश के होंगे, ठीक है। विकर्ण की लंबाई को माप कर उसका मान बताइए। तो सबसे पहले हम पाँच सेंटीमीटर का बेस खींच लेते हैं, पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको हमने नाम दे दिया ए और बी। ए और बी से नब्बे अंश का कोण बनाएंगे। तो या तो आप चांदा से बना लो, क्योंकि लेकिन चांदा से बना नहीं सकते हो, यहाँ पे लिखा है पटरी और प्रकार की सहायता से, तो चांदे को तो हाथ नहीं लगाना है। तो चलो भाई इसी से करते हैं। तो नब्बे अंश का कोण कैसे बनाते हैं, ये खींच लिया, ये हो गया साठ अंश का, ये हो गया एक सौ बीस अंश का, ये ऊपर और ये नीचे, इसको हम लोग मिला देंगे। इसी तरीके से इधर करेंगे, ठीक है, साठ अंश का और एक सौ बीस अंश का, और दोनों जगह से लगा देंगे तो ये हो जाएगा हमारा नब्बे अंश का। इन दोनों को मिला देंगे। अब ये दोनों रेखाएं जो है नब्बे अंश का कोण बनाती हुई जा रही हैं। थोड़ा सा मेरा आगे पीछे हो सकता है क्योंकि ये नोक जो है यहाँ पे हिल जाती है। कॉपी पे आप लोग बनाना ध्यान से। अब देखो ये तो हमारी पाँच सेंटीमीटर हमने नाप के खींच ली थी, पाँच सेमी। इधर हम क्या करेंगे, पाँच सेमी का लेंगे इसमें चाप, ये यहाँ से इधर लगा देंगे और एक यहाँ से भी लगा देंगे। जहाँ पे इन्होंने काटा है इन दोनों को फिर से मिला देंगे, ए बी सी और डी। तो ये हमने नापा है तो ये भी हमारा पाँच सेमी हो गया। इधर हमने पाँच सेमी का चाप लगाया था, इसको भी हम लिख देंगे पाँच सेमी। ये दूरी आप लोग नाप के देखेंगे तो ये भी कितनी आएगी, पाँच सेमी ही आएगी। और अगर नहीं आ रही है तो ये कोण नब्बे अंश का बनाने में कहीं गलती हुई है, ठीक है। तो ये बन गया। अब हमसे कह रहा है कि विकर्ण नाप के लिखो। तो देखो विकर्ण अपना जो है, विकर्ण अपना सात दशमलव एक आ रहा है। आप भी अपने में नापना और नाप के बताना। ए सी बराबर बी डी बराबर सात दशमलव एक सेमी। दोनों विकर्ण नाप के देखोगे आप, बराबर आने चाहिए और लगभग इसके आगे लगभग लिख दो क्योंकि एग्जैक्ट नहीं वैल्यू है ये, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये प्रश्न नंबर दो हमारा कंप्लीट होता है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर तीन पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर तीसरा प्रश्न है कि चार सेमी माप के रेखाखंड ए बी के अंत्य बिंदु ए पर कोण बी ए सी बराबर साठ अंश की रचना कीजिए, बिंदु बी से ए सी के समांतर रेखा खींचिए। तो सबसे पहले हमसे कह रहा है कि कोण बी ए सी साठ अंश खींचना है किस पे, रेखाखंड ए बी पे। तो ए बी हम एक रेखाखंड खींच लेते हैं पहले, ए और बी। अब बिंदु ए पर यहाँ पे कोण बनाना है साठ अंश का, तो कोण बनाना बहुत आसान है साठ अंश का, शायद सबसे आसान यही है। कोण बन गया साठ अंश का, चाप नहीं बदलना चाहिए इसमें। अब आगे ये कह रहा है ये बिंदु हो जाएगा सी, कि इस बिंदु पर इसके समांतर रेखा खींचनी है। तो देखो दो तरीके हम यहाँ पे बताएंगे। पहला तो ये है कि साठ अंश का कोण यहाँ बना, वही साठ अंश का इधर बना दो आगे की तरफ। तो इसको अगर हम आगे बढ़ा दें और यहाँ से यहाँ साठ अंश का, इधर भी साठ अंश का बना दें कोण, और ये जो साठ अंश का कोण बना है इसको खींच दें, तो ये रेखा हमारी इस रेखा के समांतर होगी क्योंकि ये कोण जो है बराबर है। ठीक है, दूसरा तरीका ये है, अगर ये एक रेखाखंड होता ए बी, ठीक है, और यहाँ पे हमें साठ अंश का बनाना होता कोण, तो ये एक चाप ये वही चाप इधर से काट दिया, तो ये हमारा साठ अंश का बन गया। अब हमसे कह रहा है बिंदु बी से भी इसके समांतर रेखा खींचनी, तो देखो क्या करते हैं, यहाँ पे रखेंगे नोक, ठीक है, और यहाँ पे हम लंबवत दूरी लेंगे, मतलब ऐसा कौन सा चाप है जो बिल्कुल इससे इसके ऊपर से जाता है, तो ये है देखो यहाँ से जा रहा है, वही चाप ये नोक इधर से रख के और इस तरफ लगा देंगे। ठीक, ये वैकल्पिक विधि है। अब ये जो चाप है इसको स्पर्श करती हुई रेखा या रेखाखंड हम एक खींच देंगे, तो ये जो है रेखाखंड ये इसके समांतर होगा। ये दूसरा मेथड है और ये आप पहला मेथड है। कोई भी आप प्रयोग में ला सकते हैं और अपने प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारा प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट होता है और अब हम लोग चलते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम प्रश्न यानी प्रश्न नंबर चार पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर चौथा प्रश्न दिया गया है कि एक त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए जबकि बीसी चार सेंटीमीटर, सी ए आठ सेंटीमीटर और ए बी छः सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम ए बी खींच लेते हैं छः सेंटीमीटर, ठीक है। अब आगे जो है ये हमारा हो गया ए, ये हो गया बी छः सेमी। आगे प्रश्न कह रहा है कि सी ए है आठ सेमी, सी इधर कहीं होगा तो ए सी ये है आठ सेमी, तो प्रकार में चाप ले लेंगे आठ सेमी का और ये जो है यहाँ से इधर लगा देंगे, ठीक है। अब बी सी कितना है चार सेमी, तो चार सेमी का चाप लेंगे और ये यहाँ से लगा देंगे, इधर काट दिया, ठीक। इसको हमने डाल दिया बिंदु सी, इसको सी को हम जो है ए से पहले मिला देंगे और उसके बाद इसी सी को हम बी से भी मिला देंगे, ठीक। तो ये हमारा हो गया चार सेमी सी बी और ए सी हो गया हमारा आठ सेमी।
ठीक, अब प्रश्न ये कह रहा है हमारा कि ए बी के मध्य बिंदु से, तो इसका मध्य बिंदु कैसे निकालेंगे? तो एक तो हम पटरी से निकाल सकते हैं, दूसरा तरीका है कि आधे से अधिक का चाप लिया, ऊपर लगाया, नीचे लगाया, इधर से भी हमने ऊपर लगाया और नीचे लगाया, ये जो है यहाँ पे काट रहा है, तो इन दोनों को हम जो है मिलाती हुई एक रेखा खींच देंगे, डॉट डॉट कर दिया, तो इसने जो है यहाँ पे काटा, देखो तीन सेंटीमीटर है ये, ठीक है। अब यहाँ से इसके समांतर एक हमें रेखाखंड खींचना है, तो देखो उसके लिए इसको थोड़ा सा नीचे बढ़ाते हैं, ठीक है। अब यहाँ से लंबवत दूरी, जो दूसरा तरीका हमने बताया था, लंबवत दूरी ये इतनी है, इतनी तो है, उतना चाप इधर बिंदु रख के हम लगा देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो ये मध्य बिंदु था इसको हम इस चाप से मिलाती हुई, स्पर्श करती हुई एक रेखाखंड खींच देंगे, ठीक है। ये इसको हमने ओ नाम दे दिया, ये कह रहा है ये बिंदु एम पे काट रहा है यहाँ पे, ठीक है, इसको पी यहाँ पे नाम दे दिया कोई। अब जो है ये रेखा इस रेखा के समांतर है। प्रश्न हमसे ये पूछा ए एम और सी एम कितना है, तो ए एम हम नाप के लिख देंगे और सी एम भी हम नाप के लिख देंगे। पूरी हमें ये पता थी आठ सेंटीमीटर है, तो ए एम कितनी आई चार सेंटीमीटर, सी एम कितनी आई चार सेंटीमीटर, दोनों हमारी आई हैं चार चार सेंटीमीटर, ठीक है। तो आगे प्रश्न ये कह रहा है कि क्या ए एम और सी एम बराबर है, तो हम लिख देंगे हाँ ए एम बराबर सी एम, क्योंकि लंबाई दोनों की बराबर है, ठीक है, और यही हमारा आंसर हो गया। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये मेरा प्रश्न नंबर चार कंप्लीट होता है। इसी के साथ हमारी ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है। बहुत मज़ेदार इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज थी। I hope आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा इसको लगाने में। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।